हेलो स्टुडेंट्स आज का टॉपिक है इक्वेलेंट सर्केट ऑफ इंडक्शन मोटर इससे प्रीवियस लेक्चर में हम लोगों ने नुमेरिकल लगाये थे टॉर्क रेशियो पे और किनाम पी टू पी सी एंड पी एम पर है अब जो इस्टढ़डी करना है वो भी एक इंपॉर्टन टॉपिक है हम इक्वेलेंट सरकेट डाइग्राम इस्टढ़ी करेंगे थी फेज induction motor का तो हम लहुड करने से पछले में कुछ चीज़ें पताओं जैसे इसटेटर साइट के पिरामीटर्स के तो हमने मेंट हमारे कर कि तो ने बनदो तो रोटर तन्स अपन इस्टेटर टन्स डाट इस ए टू उपन ए टू उपन इवन इसको कर लिए डीफाइड अब रॉनिंग कंडिशन पे हमें पता कि परामीटर चेंज होते थे वह हम पहले ही प्रीविएस लेक्चर में देख चुके हैं कि रॉनिंग कंडिशन पर आपका रोटर इंडियूस यह में पर फेज है रेनिंग कंडिशन पर आपके इस पर कोई फेक्ट नहीं है स्लिप का तो आपके सारे के सारे पर फेज हैं क्योंकि हम थ्री फेज हमेशा पर फेज में इस्टडी करते हैं आप हमने क्या कि जो इंडक्शन मोटर इसको रिप्रेजंट किया एज ट्राश्फ़ॉर्मर कैसे एज थरॉर्मर डिस वन तो अमने एक स्टेटर बना है जो बड़ा सरकेल आपको दिख रहा है वो मारा स्टेटर शोटा सरकेल जिसमें मैंने लाइने कीच रखी है वह आपका और इस दोनों circle के बीच का जो gap दिख रहा है that is called air gap अब primary side हमने treat किये stator को और जो secondary side है उसको बोला है rotating secondary primary side के parameters हमने ले लिए primary side की जो winding उसका resistance R1 X1 ले लिया voltage supply voltage आपकी V1 है magnetizing part को भी मैंने represent किया है that is R2 sorry R0 और X0 secondary side पे जो parameters है वो running condition पे जैसे e2r जो की camera sx2 i2 और x2r sx2 जिसकी value है तो हमने induction motor को as a transformer बना लिया अब इसी में पूरे जितने भी चीज़ें सब को one by one हमने समझाया कि induction motor जब आपकी no load पे है तो हमने एक no load current को define किया जो की होता है आपका ic plus im phasor sum जो की ac quantities है तो हम एमेशा phasor quantities की phasor treat करते हैं phasor sums calculate करते हैं तो ic define कर दिया active component im define कर दिया magnetizing component then r0 और x0 r0 क्या represent कर रहा है no load losses x0 क्या represent कर रहा है flux setup और values के v1 by ic और v1 by im then i is not is equal to ic plus im अब बार बार हम यह वाला diagram नहीं बनाएंगे तो इसको और simplify करेंगे जासे की transformer में हम लोग represent करते थे जो हमारा core था उस core को represent करने के लिए या mutual induction represent करने के लिए हम इस तरीके से रिप्रेजेंट करते थे तो राउंड circle जो stator और रोटर रेप्रेजेंट कर उसको अटा दिया मैंने अब यहां पर इस तरीके से transformer में इसको mutual induction बोलते हैं तो दो वर्टिकल लाइन्स ड्रो कर दी और क्वाइल दिखा दी दोनों साइट इंडेक्शन मोटर में इसको हम बोलेंगे एयर गैप not mutual इंडेक्शन तो यह complete एक डियागराम बनाया मैंने equivalent circuit है आपका इंडेक्शन मोटर का स्टेटर साइट और रोटर साइट अब इस पूरे डियागराम में problem क्या है कि transformer में हमें electrical load पता होता है क्योंकि हम उस पर electrical load ही देते हैं बट इंडेक्शन मोटर में जो हमारा एंडेक्शन है वह हम बनदद में तो अब हम्हें यहां पर क्या करना खिला की जो रौृटर साइड है उस पर में उस माके्शन ओर का ए्लेक्शन इखविल जो रोटर साइड है उसका जो मकैनिकल लोड तो उसका इलेक्ट्रिकल इकोववलेंट इसका करना है तो उसके लिए process क्या लेंगे हमने क्या किया जो रोंटर इसमें जो पहले इसको find किया तो simply i2r क्या होता voltage upon impedance voltage के मेरी e2r upon z2r e2r की value put कर ली z2r की value put कर ली और numerator और denominator से slip s को numerator और denominator से हमने s को common लिया और cancel out कर जा तो एक term बना है r2 by s अब इस पर दियान देना it can be assumed that equivalent rotor circuit in running condition has fixed resistance reactance x2 fixed voltage e2 but a variable resistance r2 by s as indicated in the above equation तो मैं rotor side का जो equivalent circuit है उसको transformer से compare करूं तो transformer में secondary side e2 गा करता था r2 गा करता था और x2 गा करता था similarly हमको यह सारे parameters के इस form में चाहिए e2r2 और x2 के form में तो उस form में लाने के लिए मैंने r2 by s को pick किया that should is equal to r2 by s जो आपका right hand side है उसमें मैंने r2 add किया और r2 subtract किया got it देखना समझना r2 by s equal to r2 by s इसी में मैंने r2 add किया r2 subtract किया मतलब अभी equality hold करेगी then मैंने क्या किया कि जो बाकी दो terms है उसमें से r2 common ले लिया bracket में बचा आपका 1 upon s minus 1 मतलब r2 by s is equal to r2 plus r2 bracket में 1 minus s upon s अब यह जो है दो term में ब्रेक कर लिया first one is r2 r2 itself is represent copper loss जो second term है आपका r2 bracket में 1 minus s upon s which represent load resistance rl मतलब यही है हमारा mechanical load का electrical representation so it is electrical equivalent of mechanical load on the motor तो अब हम इसको रिप्रेजेंट कर लेंगे circuit diagram बना लेंगे तो circuit diagram बनाने के लिए rotor side के मैंने a b c तीन circuit diagram बनाया ए डियागराम इनिशली वाला था जिसमें a2r था r2 था और sx2 था b में क्या किया मैंने slip s को वहां से remove कर लिया e2 x2 r2 by s हो गया और just above मैंने r2 by s को two parts में break किया that is x2 r2 और r2 bracket में one minus s upon s यह है मेरा load resistance और यह हमारे rotor side का equivalent circuit circuit finally हम इसको बना लेंगे अब इस पर basic numerical आते हैं लेकिन अभी भी चीज़े complete नहीं हुए क्योंकि जैसे हम transformer में study करते थे कि parameters को refer करते थे status parameter को refer करते थे rotor पे तो यहां भी हम अपने rotor side के जितने भी parameters हैं उनको shift कर लेंगे इस टेटर पे तो next topic जो बनेगा वह है equivalent circuit refer to stator तो और जितने भी all parameters of rotor side refer to stator तो इस case में याद करिए जब बात impedance resistance और reactance किया थी तो या तो आप k square से multiply करते थे या divide करते थे similarly जब भी आप voltage और current को deal करते थे तो k से multiply करते थे या k से divide where k is the tons ratio transformation ratio e2 by e1 तो वहाँ पर concept हुआ करता था कि low से high high से low मतलब high voltage से low voltage side या low voltage से high voltage side यहां इतना deeply concept हमको study नहीं करना है हमको पता है कि जब हम रोटर से status side जाएंगे तो अगर voltage है तो हम के से divide करेंगे अगर current है तो कैसे multiply करेंगे और जितने भी आपके resistance impedance और reactance है इनको हम k square से divide करेंगे तो picking one हमने define किया k is equal to e2 by e1 then e2 dash की value लिका लिए dash represent क्या कर रहा है जब हम rotor side से strator side जाते हैं तो values change होती है तो वह जो change value है उन्हीं को हम dash से represent कर रहे है जैसे e2 dash i2 r dash x2 dash rl dash r2 dash इस तरीके से तो जो new values हैं यह आपकी जैसे e2 dash वह क्या होंगी e2 upon k similarly i2 r dash क्या होगा k times of i2 r then x2 dash जो की क्या होगा x2 upon k square i2 dash i2 upon k square rl dash rl upon k square ऐसे करते करते आप simplify कर लोगे अब simplify करने के बाद एक complete diagram बनाओगे जो आपके screen पे से में बना हुआ है हमने refer किया आपका stator side तो stator side की voltage v1 current आपका i1 flow हुआ stator side की winding उसका resistance r1 reactance x1 magnetizing part में current i0 flow हुआ जिसका resistance r0 reactance x0 current ic और im अब वहाँ पर आपने जो air gap था वहाँ पर rotor side का circuit add कर दिया जो की क्या है e2 dash x2 dash r2 dash और r2 rl dash जिसे हम बोलते है r2 dash 1 minus s upon s simplify करके आता है और इसमें current flow आपका i2 r dash अब इस equivalent circuit को थोड़ा सा और simplify करते हैं जिसका नाम है हमारा next approximate equivalent approximate में क्या करते हैं कि हम resistance एक तरफ कर लेते और reactances एक तरफ कर लेते हैं तो वही circuit diagram मैंने दिखाया है r1 x1 जो पहले आपका left hand side ता उसको shift कर लिया मैंने right hand side और magnetism part को left hand side shift कर दिया अब मैंने क्या किया कि दो parameters define कि हैं आपका r1 e और x1 e r1 e को मैंने क्या लिखा है आपका equivalent resistance refer to stator x1 e e stand for equivalent equivalent reactance refer to stator values क्या हो जाएंगी r1 e is equal to r1 plus r2 dash x1 e क्या हो जागा x1 plus x2 dash और r2 dash x2 dash की value हम अब find कर चोके हैं by dividing k square तो हमने r1 e लिका लिया x1 लिका लिया अब इसी की help से मैंने i1 define किया phasor समझाद करिए ac quantities है तो i1 phasor is equal to i0 phasor plus i2 r dash phasor दो no current i0 no load current जिसमें ic phasor plus im phasor तो last आपका जो equivalent circuit diagram वने का वो है आपके सामने screen पर यह यह आपका approximate equivalent circuit diagram जिसमें आपने resistances पूरा एक तरफ कर लिया reactances पूरा एक तरफ कर लिया load represent किया magnetizing part represent किया supply voltage represent की अब इसी पर वेज़्ड आपको numerical मिलेंगे जो की 10 marks कोंगे आप attempt कर सकते क्योंकि आपको सारे formula पता हैं आपको क्या पता है मैं फिर से एक बार चीज़ें आपको समझाने की कोशिश करता हूं कि इस lecture में हम लोगों क्या study किया हमने इस lecture में study किया equivalent circuit of induction motor जिसको मैंने transformer से compare किया even define किया मतलब stator side के parameter define कि rotor side के parameter running condition में फिर फिर यह diagram बना लिया लेकिन बार-बार यह diagram नहीं बनाएंगे बार-बार हम circle और यह सब नहीं बनाएंगे तो हमने इसको replace कर दिया एर गैप से जब यह आपको मिल गए एर गैप अब problem इस पूरे equivalent circuit में थी कि हमारे पास mechanical load का electrical equivalent नहीं था तो हमने क्या किया कि जो आपका rotor side का डागराम है circuit डागराम है इसको थोड़ा सा simplify करने की कोशिश की हमने current find किया और एक term लिकाला r2 by s इसको two parts में break कर लिया r2 और दूसरा पार्ट था r2 bracket में one minus s upon s एक बताया आपका represent copper loss कर रहा एक represent कर रहा है electrical equivalent of mechanical load दैन हमने रोटर side के ही circuit को simplify किया डागराम a b c finally आपने represent कर यह हमारा load resistance है या simply mechanical load का electrical equivalent है बट चीज़ें refer करते हैं तो हमने अब रोटर साइट के parameter को stator side refer कर लिया यहां मैंने बताया था अगर voltage हो तो आप divide by k करेंगे current हो तो multiply by k करेंगे और अगर impedance reactance resistance यह तीन हो तो आप k square से divide करेंगे तब आपने simplify करके यह सरकीट डागराम बना लिया लेकिन फिर से पूछ लेते हैं कि भाई approximate circuit diagram ड्रौ करो तो हमने अब इसी सेम को approximate circuit diagram की तरह तरफ प्रोसीड किया कैसे कि हमने सारे resistances एक तरफ कर लिये reactances एक तरफ कर लिये उनको add-on कर लिया नाम दिया r1e x1e ठीक और then last जो डागराम अब हमने बना दिया वह हमारा approximate equivalent circuit diagram तो इस पर based numerical hope आपको यह lecture समझ में आया होगा thank you